नमस्कार, Education India पर आपका एक बार फिर से स्वागत है। अभी हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं IBPS Clerk के रिजल्ट के बारे में। आपको इस वीडियो में बताएंगे कि आपको IBPS Clerk Prelims का रिजल्ट कैसे चेक करना है। पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप दिखाई जाएगी। ऐसे में आप इस वीडियो को ध्यान से पूरा जरूर देखिएगा। वीडियो में हम आगे बढ़ेंगे उससे पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपको वीडियो पसंद आए और वीडियो में दी गई जानकारी अगर आपको अच्छी लगे तो वीडियो को आप लाइक और शेयर अवश्य करेगा। अब आइए वीडियो में हम आगे बढ़ते हैं और आपको बताते हैं कि आपको IBPS Clerk Prelims का रिजल्ट कैसे चेक करना है। तो आपको बता दें, रिजल्ट चेक करने के लिए आपको अपने फोन या कंप्यूटर में गूगल को ओपन कर लेना है। गूगल को ओपन करने के बाद आपको सर्च करना है educationindialive.com। आपको क्या सर्च करना है तो आपको सर्च करना है educationindialive.com। Google में सर्च करने के बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार से एक पेज आएगा। यहां पर सबसे ऊपर वाली वेबसाइट Education India को आपको ओपन कर लेना है। वेबसाइट कुछ इस प्रकार से आपके सामने ओपन हो जाएगी। यहां पर जब आप नीचे की ओर स्क्रॉल करेंगे तो आप देख पाएंगे IBPS Clerk Result 2024। आपको इस लिंक पर क्लिक करना है और इस पोस्ट को ओपन कर लेना है। पोस्ट आपके सामने कुछ इस प्रकार से ओपन हो जाएगी। यहां पर जब आप नीचे की ओर स्क्रॉल करेंगे तो आप देख पाएंगे IBPS Clerk Result 2024 Direct Link. आपको इस Direct Link पर क्लिक कर देना है। Direct Link पर क्लिक करते ही आपके सामने कुछ इस प्रकार से एक पेज ओपन होगा। यहां पर सबसे पहले आपको अपने रजिस्ट्रेशन नंबर या फिर रोल नंबर को फिल करना है। तो आप रजिस्ट्रेशन नंबर या फिर रोल नंबर को फिल कर देंगे। उसके बाद यहां पर आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ को फिल करना है, जिसमें सबसे पहले आपको डेट लिखनी है, उसके बाद हाइफन, उसके बाद मंथ, उसके बाद हाइफन और उसके बाद आपको ईयर लिख देना है। ईयर के आपको लास्ट टू डिजिट ही लिखने हैं। जैसे कि अगर आपका डेट ऑफ बर्थ का ईयर 1999 है तो आपको सिर्फ और सिर्फ 99 लिखना है, और अगर आपका 2000 है तो 00 लिखना है। तो उसके बाद आपको क्या करना है, उसके बाद यहाँ पर आपको कैप्चा कोड देखने को मिल रहा है, उसे यहाँ पर फिल करना है और लॉगिन पर क्लिक करना है। लॉगिन करते ही आपके सामने कुछ इस प्रकार से आपका रिजल्ट ओपन हो जाएगा। रिजल्ट के अंदर फिलहाल आपको देखने को मिलेगा कि आप शॉर्ट लिस्ट हुए हैं या फिर नहीं। जो स्कोर कार्ड है वो कुछ ही दिन के अंदर आ जाएगा, जिसकी जानकारी भी आपको Education India द्वारा सबसे पहले प्रोवाइड करवा दी जाएगी। इसीलिए चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिएगा। तो यहाँ पर आप देख पाएंगे कि आप शॉर्ट लिस्ट हुए हैं या फिर नहीं। तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा congratulations you have been short listed, या फिर आपको देखने को मिलेगा you have not been short listed for online main examination. तो कुछ इस प्रकार से आप IBPS Clerk का रिजल्ट चेक कर सकते हैं। हमने आपको पूरी जानकारी स्टेप बाय स्टेप दिखा दी है। वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो वीडियो को आप लाइक और शेयर अवश्य करिएगा, और साथ ही ऐसे ही वीडियोज और ऐसी ही जानकारियां सबसे पहले देखने के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिएगा। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।